आप लोग देखते होंगे कि हर साल 30 जनवरी को बापू की पुण्यतिथि मनाई जाती है, mahatma gandhi साहब की पुण्यतिथि मनाई जाती है और 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है। तो आज हम लोग गांधी जी के बारे में, बापू के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर सिविल सर्विस और स्टेट PCS या फिर वनडे एग्जाम की, तो इससे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस आप देखेंगे आएंगे क्लास से। और इन्हें बापू को, mahatma gandhi को आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। तो अगर हम लोग mahatma gandhi के जन्म की बात करें तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में पोरबंदर गुजरात में इनका जन्म हुआ था। अब आप लोग कहोगे कि एक बार गुजरात चलिए, तो देखिए हमारा प्यारा, हमारी क्या प्यारी क्या है, पृथ्वी है। और हमारी पृथ्वी पर आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। भारत में आप देखेंगे गुजरात जाएंगे तो ये आपको गुजरात देखने को मिलेगा। इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से लगती है। यहाँ वर्तमान में अगर आप लोग देखें तो एक सौ बयासी सीटें हैं विधानसभा में, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं और एक लाख इक्यानवे, एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितना? एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। 1 मई 1960 में गुजरात को राज्य बनाया गया था। तो इसी राज्य में इनका जन्म होता है और वे एक प्रसिद्ध वकील, राजनेता, सामाजिक कार्यकर्ता और लेखक थे और जिन्होंने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सत्याग्रह की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ तिरानवे से लेकर 1915 तक उन्होंने जन आंदोलन की एक नई पद्धति यानी कि सत्याग्रह की स्थापना की और इसके साथ ही वो नस्लवाद वादी शासन का सफलतापूर्वक मुकाबला किया इन्होंने। यानी कि आप देखिए कि अठारह सौ तिरानवे में ये दक्षिण अफ्रीका चले जाते हैं और दक्षिण अफ्रीका में आप देखेंगे ये कब तक रहते हैं, 1915 तक। और आप सभी जानते हैं कि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन 9 जनवरी 1915 में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। ये आपका दक्षिण अफ्रीका है, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि सत्याग्रह के विचार के तहत सत्य की शक्ति और अहिंसा के साथ सत्य की खोज की आवश्यकता पर इन्होंने बल दिया। और विश्व भर में गांधी जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस का आयोजन भी किया जाता है। अहिंसा और अन्य गांधीवाद, गांधीवादी तरीकों के माध्यम से सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन लाने के लिए प्रतिवर्ष गांधी शांति पुरस्कार भी दिए जाते हैं। और भारत वापसी को लेकर आपको बताया ना कि 9 जनवरी 1915 को वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, भारत की भूमि पे आए थे।
और भारत के विकास में प्रवासी भारतीय समुदाय के योगदान को चिन्हित करने हेतु 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन किया जाता है। और भारत में सत्याग्रह आंदोलन देखें अगर हम लोग mahatma gandhi के, तो आप देखेंगे कि mahatma gandhi का मानना था कि अहिंसा का धर्म सभी भारतीयों को एकजुट कर सकता है। और देखिए अहिंसा की बात आप लोग देखते हैं कि क्या gandhi जी की केवल अहिंसा से ही देश को आजादी मिल गई है? तो देखिए सबका, सभी जो भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी महानायक उस समय के रहे हैं, सबका अपनी अपनी जगह योगदान है। लेकिन आप देखिए अहिंसा के रास्ते पर जब चलते हैं ना, तो बहुत जल्दी उसका समापन भी हो जाता है। अभी आपने देखा होगा हमारे देश में लंबे समय तक एक किसान आंदोलन चला, बड़ा शांतिपूर्वक तरीके से चला, और आपने देखा है कि तीनों कृषि कानून सरकार को वापस भी लेने पड़े थे। यही अगर आप लोग सोचिए ये अहिंसा यानी कि हिंसा, हिंसा के रूप में आप देखिए आंदोलन करते तो दो मिनट ना लगते, सेना बुलाकर पुलिस बुलाकर उन्हें हटा दिया जाता वहां से। तो यही अहिंसा में ताकत होती है, अहिंसा का यही ताकत है। फिर आप देखेंगे कि 1917 में उन्होंने किसानों की को नील की खेती की दमनकारी प्रणाली के खिलाफ संघर्ष करने के लिए प्रेरित करने हेतु बिहार की चंपारण की यात्रा की थी। चंपारण का आंदोलन आप लोगों को सुना होगा 1917 में। 1917 में उन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों का समर्थन करने हेतु एक सत्याग्रह का आयोजन किया था। और फसल खराब होने और प्लेग की महामारी से प्रभावित खेड़ा के किसान राजस्व का भुगतान नहीं कर सके और राजस्व वसूली में कुछ छूट देने की मांग कर रहे थे, तो इसको लेकर mahatma gandhi ने आंदोलन किया था। खेड़ा का आंदोलन कहते हैं आप लोग। फिर आप देखेंगे कि 1918 में कपास मिल श्रमिकों के बीच सत्याग्रह आंदोलन हेतु वे अहमदाबाद गए थे। 1919 में उन्होंने प्रस्तावित रॉलेट एक्ट 1919 के विरुद्ध एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह शुरू करने का फैसला किया था और इस अधिनियम के तहत सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को दबाने के लिए उच्च शक्तियां और दो वर्ष तक बिना किसी मुकदमे के राजनीतिक कैदियों को हिरासत में रखने की अनुमति दी गई थी। जो रेलेक्ट रॉलेट एक्ट था ना, इसके तहत आप देखिए सरकार, सरकार कहने का मतलब है कि अंग्रेज, उस समय की जो अंग्रेजी सरकार थी वो किसी भी व्यक्ति को उठाकर जेल में डाल सकते थे और आप देखिए दो साल तक बिना मुकदमा चलाए उन्हें जेल में रखा जा सकता था। फिर आप देखेंगे 13 अप्रैल 1919 को कुख्यात जलियांवाला बाग की हत्याकांड हुआ। 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ना। हिंसा को देखते हुए mahatma gandhi ने आंदोलन 18 अप्रैल 1922 को बंद कर दिया था और इसीलिए आप लोग देखेंगे इनकी आलोचना भी की जाती है कि जब चरम पर होता है कोई आंदोलन और हिंसा होने लगती है तो mahatma gandhi उससे डर जाते हैं और वापस ले लेते हैं। लेकिन mahatma gandhi का कुछ और मानना था। mahatma gandhi का मानना था कि अगर हम लोग हिंसा के रास्ते पर चले तो सरकार हमें बहुत जल्दी दबा देगी, खत्म कर देगी आंदोलन को।
असहयोग आंदोलन 1920 से लेकर 22 तक, सितंबर 1920 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में उन्होंने अन्य नेताओं के को खिलाफत और स्वराज के समर्थन में एक असहयोग आंदोलन शुरू करने की आवश्यकता के बारे में आश्वस्त किया था। और दिसंबर 1920 में नागपुर में कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग कार्यक्रम को अंगीकार किया गया था। और फरवरी 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद mahatma gandhi ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला किया था। और चौरी चौरा कांड के बाद असहयोग आंदोलन को इन्होंने वापस ले लिया था। इसको लेकर भी इनकी आलोचना की गई थी और बहुत सारे इनके साथियों ने इस समय साथ भी छोड़ दिया था कि असहयोग आंदोलन भी अपनी चरम पर था। उस समय गांधी जी ने पीछे हटने का फैसला लिया था। एक नमक मार्च आप लोग पढ़ते हैं। 1930 में गांधी जी ने घोषणा की कि नमक वे नमक कानून को तोड़ने के लिए एक मार्च का नेतृत्व करेंगे। उन्होंने साबरमती आश्रम से गुजरात के तटीय शहर दांडी तक मार्च किया, जहां उन्होंने समुद्र के किनारे पाए जाने वाले प्राकृतिक नमक को इकट्ठा करके नमक पैदा करने के लिए समुद्र के पानी को उबालकर सरकारी कानून तोड़ा था। यह घटना सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत को चिन्हित करती है। अब आप, आप लोग कहते हैं कि नमक क्यों लिया गया था, आप देखिए गन्ना क्यों नहीं तोड़ लेते हैं, चीनी तोड़ने का कानून क्यों नहीं विरोध किया गया था चीनी को लेकर। तो ये याद रखिए कि जो नमक है ना, ये सबके लिए मतलब आप किसी भी धर्म से जुड़े हुए हो, सबके लिए उपयोगी रहता है। किसी का आप देखिए सूर्य भगवान को ले लेते तो कहते हिंदुओं से जुड़ा हुआ है, या आप देखिए कोई और ले लेते तो कहते ये इस धर्म से जुड़ा हुआ है। तो आप देखिए कॉमन एक ऐसा लेते थे जिससे की जरूरत या जिसका जुड़ाव सभी से हो, सभी धर्म के लोगों से हो। सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करें तो उन्नीस सौ इकतीस में, इकतीस में गांधी जी ने एक संघर्ष विराम गांधी इरविन समझौते को स्वीकार कर लिया और सविनय अवज्ञा को समाप्त कर दिया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए सहमत हो गए थे और कांग्रेस की तरफ से दूसरी गोलमेज सम्मेलन में mahatma gandhi ने भाग लिया था। और जो कांग्रेस की बार बार चर्चा होती है ना, 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। फिर आप देखेंगे लंदन से लौटने के बाद mahatma gandhi ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को फिर से शुरू कर दिया। एक वर्ष से अधिक समय तक यह आंदोलन जारी रहा, किंतु वर्ष 1934 तक इसने अपनी शक्ति खो दी थी। भारत छोड़ो आंदोलन की अगर हम लोग बात करें तो विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 45 तक चला था कि प्रकोप के साथ भारत में राष्ट्रवादी संघर्ष अपने अंतिम महत्वपूर्ण चरण में प्रवेश कर गया और क्रिप्स मिशन मार्च 1942 की विफलता, भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करने संबंधी ब्रिटिश अनिच्छा और उच्च ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा हिंदू मुसलमानों के बीच कलह को बढ़ावा देने वाली रूढ़िवादी और सांप्रदायिक ताकतों को दिए गए प्रोत्साहन ने गांधी जी को 1942 में तत्कालीन ब्रिटिश वापसी की मांग करने के लिए प्रोत्साहित किया और जिसे बाद में भारत छोड़ो आंदोलन के रूप में जाना जाता है, भारत छोड़ो आंदोलन के रूप में।
अगर हम लोग इनके सामाजिक कार्य देखें गांधी जी के, तो आप देखेंगे कि उन्होंने तथाकथित अछूतों के उत्थान के लिए भी महत्वपूर्ण कार्य किए। अछूतों को एक नया नाम दिया हरिजन, जिसका अर्थ है ईश्वर की संतान। और आप देखिए महिलाएं हों या उस समय आप देखिए कि जो जिन्हें पिछड़ी जातियां कहा जाता है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दलित, आदिवासी कहा जाता है। आप सोच सकते हैं कि आज भी आप लोग कई घटनाएं होती रहती हैं जहां घोड़े पर नहीं चढ़ने दिया जाता है शादी में। तो आप सोचिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले क्या स्थिति रही होगी, महिलाओं के साथ कितना भेदभाव होता रहा होगा, इन जाति समूहों के खिलाफ कितना भेदभाव होता होगा, क्योंकि उस समय तो हमारे पास ना तो स्वतंत्र न्यायपालिका थी, ना तो स्वतंत्र सरकार थी, ना पुलिस व्यवस्था थी। सितंबर 1932 में बी आर अंबेडकर ने mahatma gandhi के साथ पूना समझौते पर बातचीत की थी। तो ये डेट भी आप लोग याद रखिएगा, पूना समझौते से जुड़े हुए थे बी आर अंबेडकर साहब और mahatma gandhi. आत्मनिर्भरता का उनका प्रतीक चरखा भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक लोकप्रिय चिन्ह बन गया था। आज की सरकार हमारी कहती है ना कि आत्मनिर्भर बनी है, तो उस समय गांधी जी कहा करते थे। उन्होंने लोगों को शांत करने और हिंदू मुसलमान मुस्लिम दंगों को रोकने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि देश के विभाजन से पहले और उसके दौरान दोनों समुदायों के बीच तनाव काफी बढ़ गया था। 1942 में उन्होंने महाराष्ट्र के वर्धा में हिंदुस्तानी प्रचार सभा की स्थापना की और इस संगठन का उद्देश्य हिंदी उर्दू के बीच एक संपर्क भाषा हिंदुस्तानी को बढ़ावा देना था।
फिर आप देखेंगे कि इन्होंने किताबों की बात करें तो हिंद स्वराज, सत्य के साथ मेरे प्रयोग इनकी आत्मकथा थी। और आप सभी जानते हैं कि 1948 में 30 जनवरी को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी थी और 30 जनवरी को देश भर में शहीद दिवस के रूप में भी हम लोग मनाते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप कह सकते हैं कि एक शॉर्ट बायोग्राफी है mahatma gandhi की। और mahatma gandhi को अगर आप लोगों को समझना है तो इनकी बायोग्राफी आप लोग आत्मकथा जरूर पढ़िए। और आप देखेंगे कि जितना सच गांधी ने लिखा है, शायद इतनी हिम्मत सच लिखने की किसी में नहीं हो सकती है। बाकी के आप देखते हैं कि वो भी इंसान थे, तो आरोप प्रत्यारोप तो लगते ही रहते हैं, आप सभी जानते हैं। लेकिन हाँ, आप देखेंगे कि सभी का योगदान है, किसी के योगदान को आप लोग नकार नहीं सकते हैं। अपनी जगह अपना अपना सबका योगदान है, ठीक है।